आप सुन रहे है रेडियो का नंबर वन शोव सुहाना सफर विद अनुकपूर सिर्फ 92.7 बिग एफेम पर तलत सहाब ने अपने पिता की नकल करने की कोशिश की पर घर वालों को बिलकुल अच्छा नहीं लगा और घर वालों ने उन्हें सकती के साथ ये नकल करने से मना कर दिया सिर्फ उनकी फुपी उनकी बुआ जी उनको सुनती थी और उनकी होसला अफसाई करती थी और बुआ जी नहीं जित पर तलत को संगीत की शिक्षा के लिए मौरिस कॉलेज अफ म्यूजिक में एड्मीशन भी दिलवा दी सुला साल की उम्र में तलत महमूद को रेडियो के लिए गाने का मौका मिला और उनका गीत लखनओ में बहुत लोग प्रिय हो गया इत्तफाग देखिए रिकॉर्डिंग कमपनी हमवी की टीम लखनओ आई हुई थी और तलत महमूद के दो गाने रिकॉर्ड किये गए जिसमें एक गीत था सब दिन एक समान नहीं था ये गीत बहुत मशूर हुआ और इसके बाद तलत महमूद ने कलकत्ते का रुख कर लिया एक गाना था तस्वीर तेरी दिल मेरा बहला न सकेगी ये गाना बहुत पापिलर हुआ और उनके इस एल्बम ने अपने टाइम में सबसे ज़ादा बिकने वाले एल्बम का नया रिकॉर्ड स्थापित किया फिर खिसमत और तलत की फिल्मों में गाने की इच्छा उन्हें 1949 में बंबई ले आई जहां उन्होंने अनिल विश्वास जी के संगीत निर्देशक में आरजू फिल्म के लिए एक गीत गाया गीत के बोल थे ऐ दिल मुझे ऐसी जगा ले चल ये गीत दिलिब कुमार के लिए गाया था तलत महमूद ने फिल्मों में गजलों को एक नया मोर दिया बहतरीन गजलें फिल्मों के लिए गाई और उन्हें फिल्मी गजलों का शेहनशा भी माना गया मुझे उम्मीद है कि हमारे जिस च्छोता ने तलत सहाब के बारे में सवाल पूछा था उनकी जिग्या सा थोड़ी शान्त होगी तलत सहाब को याद किया खराज याकीदत के तौर पर तलत सहाब का गाना ज़रू सुनाओंगा लेकिन उससे पहले आप से कहना चाहता हूँ कि अगर आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो समस कीजिए लिखिए बिग स्पेस सुहाना सफर और अपना मैसेज, सवाल, सजेशन जो भी आप भेजना चाहें भेज दीजे 55454 पर आप हमारा ये शो बिग एफिम के ओफिशल यूट्यूब चैनल पर भी सुन सकते हैं फेस्बुक पर मुझसे कॉंटेक्ट करने के लिए लाइक कीजिए मेरा ओफिशल फेस्बुक पेज फेस्बुक स्लैश सुहाना सफर विद अनुकपूर याद रखिएगा जैहिन वंदे मातरम